विधान सभा में आज खाली सराब की बोतल मिलने पर हड़कम्प मच गया और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादों ने गहरी नराजगी भी जताई इस दोरान मुख्यमंत्री नितीज कुमार ने गहरी नराजगी जताते हुए इस मसले पर भढ़क गये और उन्हों ने क्य कुछ कहा है यह आप जरूर सुनें इससे पहले आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने तेजस्वी के सवाल पर यह भी कहा कि समाचार मीडिया या फिर सोसल मीडिया में खबर आने के बाद हम उसका नोटिस नहीं लेते हैं आखिर किस सवाल पर मुख्यमंत्री ने ऐसा कहा यह भी आप जरूर सुनिएगा ले करके और डीजिप पे हम दोनों को कहेंगे कि आज ही पूरे के तौर पर इंक्वाइरी करवाईए और अगर आप इजाजत दे दिजेगा तो यहां पर कैसे सराप का बोतल आया है और यह मामूली बात नहीं अगर यहां पर कोई सराप का बोतल आया है तो कोई करने वाला होता ही है हम तो प्रार्थना करेंगे एक दम पूरे जाच को एलाव करा दीजिए और कहीं पर कोई भी आदमी अगर इस कैंपस में भी रहता है और यहीं पर सब लोग बैठे हुए सेक्रेटरी वगरत मैं तो यहीं चाहूंगा कि एक एक चीज को देखिए कि यह कहां पर कैसे आया कहां से आया कौन आया तो एक एक चीज को पूरे बजबूती के साथ पूरी गंभिरता के साथ इस बात के बारे में जाच करना चाहिए और जो कुछ भी इसमें जो कुछ भी है उत पर सक्त कारवाई करनी चाहिए हम तो यहीं चाहेंगे डिस्टित रूप हमको मिल जाए और तब कोई खबर आएगा तब नहीं पढ़ेंगे हमको मिलने के पहले समाचार पत्र में और सोसल मीडिया में आ जाता है तो हम देखते ही नहीं है मेरा आप जानते नहीं मेरा सभाव जो है तो सुना आपने किस तरीकी से मुख्यमंत्री और नेता प्रति प झाल